हर्याना में ठिठुरन एकदम से बढ़ गई है आलम ये है कि लोगों को अलाव का सहारा लेना पड़ रहा है वहीं सडकों पर वाहनों की रफ्तार भी थमसी गई है सर्द हवाव ने प्रदेश में ठिठुरन एकदम से बढ़ा दी है और मौसम खुश्क बना हुआ है घने कोहरे की वज़े से दृष्चता भी 50 मीटर तक रह गई है हाला की धूप भी निकली लेकिन रात होते होते कपकपी बढ़ गई और सुबह भी घना कोहरा चाया रहा 21 दिसंबर को आंशिक बादल भी छाय रह सकते हैं रात्री तापमान में हलकी गिरावट वसुबह एवं देर रात धुन रहने की समभावना है उधर हिसार में सीजन का दूसरा सबसे ठंडा दिन दर्ज किया गया कडाके की ठंड में लोगों के हाथ पैरों में गलन महसूस होने लगी है दोपहर को धूप तो निकली मगर शीत लहर से लोगों को कोई ज्राहत नहीं मिली शाम चार बजे के बाद तापमान में और गिरावट दर्ज की गई हिसार में अधिक्तम तापमान सामानने से साट डिगरी सेल्सियस कम रहकर पंदरा डिगरी तो नियूंतम तापमान सामानने से पाँच डिगरी कम रहकर चार डिगरी सेल्सियस दर्ज किया गया सिर्सा में दिन का तापमान 12.3 डिगरी सेल्सियस पर आ गया जो सामान्य से 11 डिगरी कम है नार्नोल में रात का तापमान 3.4 डिगरी दर्च किया गया ये सामान्य से 6 डिगरी कम है उधर कई जिलों में गहरी धुंद छाने से द्रश्चता 50 मीटर रह गई ठंड से बचने के लिए लोग हीटर अलाव सहीत अन्य उपकरणों का सहरा ले रहे हैं झाल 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 ऐसे ही लेटेश दोबरे पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्य वाल झाल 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 छोति गादन वोल्ड ओर काटरींग शेंरे एक्षैंटिशे कोड़े राद्राइश अनुक्राइब घांड जैबीड आड़र्थी शेयर इसकी व्हुरीख दूर्श सेंटिया डाइब टर्लाइब यॉज टीक जानल फूर अट्रेद।